So hey guys, Dev here and welcome back to my channel So guys, how to make transition part 1 and part 2 में आप लोगों ने मुझे बहुती अच्छा का सा response दिया Guys, अगर सच बताऊ तो यार दिल खुस हो गया तो आप लोगों में से काफे सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि भई, part 3 कब आएगा और भई, कुछ hard transition सिखाओ So guys, finally part 3 आगया है Guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप लोग इस तरह का transition मना सकते हैं मतलब पहले ऐसे, फिर ऐसे, देन ऐसे तो ये वाला transition देखने में बहुत ज़्यादा मुस्किल लगता है पर guys, आसा कुछ नहीं है बहुत easy है आप लोग just इस वीडियो को पूरा end तक देखते रही है I hope कि आप लोग भी सीख जाएंगे और guys, मैं आप लोगों को बहुती easy way में सिखाता हूँ और guys, आगे चलके मैं आप लोगों को और भी hard transition सिखाओंगा तो आप लोगों क्या करना है इस चैनल को subscribe करना है और side में जो bell icon है उसको press करके all कर लेना है ताकि हमारा latest वीडियो का notification आप लोगों को मिलता रहे तो यार चलिए आज के ये वीडियो स्टार्ट करते है और guys, है पर मेरा एक request आप लोगों ने मुझे अभी तक Instagram पर follow नहीं किया है तो आप लोग मुझे follow कर लीजिए मेरा Instagram का ID है देवजीत.07 Link आप लोगों को description पर मिल जाएगा guys, इस बार भूल मत जाना So guys, है पर मैंने song चूश कर लिया है तो song है ये वाला तो ये transition बहुत हार है पर बहुत easy है आप लोग just मुझे follow कीजिए तो पहले आप लोगों को एहाँ पर camera set करना है आप लोगों को stand पर मतलब tripod पर camera को लगा रहा है और आप लोगों को ध्यान रखना है कि tripod किसी भी तरह से हिलना नहीं चाहिए अगर आप लोग का tripod है पर हिल गया अगर आप लोग का camera angle इधर उतर हो गया तो आप लोग का transition है पर मिले का नहीं तो stand आपने जहां पर set किया है वीडियो स्टार्ट करने के बाद आप लोगो ध्यान रखना है कि stand बहुँआ पर ही होना चलिए तो चलिए यहाँ पर मैंने song choose कर लिया है तो आप लोग भी tik-tok से एक song choose कर लीजे और उस song को आप लोग play कर दीजे और guys play करने के बाद आप लोगो जो एस song के अबर lip sing भी करना है और साथो साथ आप लोगो transition भी करना है तो आप लोग just मुझे follow कीजे मेंगा कि लिए fact लाँ स्ट साथ लोगो एक लाँ स्ट लixon मेंगा ट्हए्ट मेंगा बटे आप सा स्ट लीजे लव खब्स साथ बडसेफेंड कोborg रहा हुं आट वीजग सम olm में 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 forwards में में आट को ते हम Τ 노래 तो गाइस वीडियो सूट तो हो गया तो आप लोग भी कुछ ऐसे वीडियो सूट कर लीजिये और गाइस अभी टाइम है वीडियो को एडिट करने का तो यहाप लोग कोई भी वीडियो एडिटिंग अप्लिकेशन यूज कर सकते हैं यहाप पर मैं यूज करने वाला हूँ पावर डिरेक्टर जो आप लोग को इजी ली प्ले स्टूर पर मिल जाएगा या फिर मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा तो चलिए भी चलते हैं मोबाइल स्क्रिंड पर मैं आ आप लोग को वीडियो चूज करना है जो वीडियो आप लोग ने सूट किया है तो यहाप पर मैंने जो वीडियो सूट किया है वह मैं से चूज कर लेता हूं यह फर्स्ट पार्ट यह सेगेंट यह थर्ड और यह फोर्थ तो आप लोग को एक करके ड्राग करके टाइम ला बनाया है उस साउंट को अपर आप लोग को कोई भी एक वीडियो को टिक टॉक से डाउनलोड कर लेना है तो यह हो वीडियो जिस साउंट के उपर मैंने वीडियो बनाया है तो इसको भी आप लोगो जो है ड्रैक करके टाइम लाइन के साउंट रिलियर के ऊपर छोड़ देन तो इसको पहले आप लोगो रोटेट करना है तो रोटेट करने के लिए आप लोगो वीडियो क्लिप के पर क्लिक करना है और नीचे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पेंसिल का एकन है तो यहाँ पर आप लोगो क्लिक करना है और यह रहाँ यहाँ पर रोटेट का आप लोग को किलिक करने है और वी विडिए रॉटे णोए तो से में तरीके से आप लोग को चारों पार्ट को रोडेट कर लेना है और अभी आप लोगों सीच्ड रंप alternatives ठास्ट किया है तो साउंन देश में हो और गईस आप लोगो थोड़ा सा यह पर जूम करना है तो इससे क्या होगा आप लोग को आसानी होगा वीडियो को काथने में तो अभी वीडियो को प्ले करते हैं तो यहां से मेरा साउंड स्टार्ट हुआ है तो यहां पर मुझे लगना है एक कट तो यह कट लगने के लिए आप लोगो वीडियो क्लिप के उपर क्लिक करना है साइड में आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर एक पेंसिल का इकन है यहां पर आप लोगो क्लिक करना है और यह साउंड है इसको आप लोगो ड्रैक करके एकदम सामने ले आना है ठीक है तो अभी देखते हैं तो अभी आप लोगो को लगाना है और एक कट तो यह कट कहा पे लगाना है एकदम मिडिल पोजिशन पर जहां से आपने सर्ट को खीचा है मतलब यह स्टार्टिंग पॉइं में और आप लोगों देखना है कि एहां पर आपने कहा से इस सर्ट को खीचा है एहां से तो यह मिडिल पोजिशन है तो यहां पर आप लोगो लगाना है एक कट और बाकी जो पहला वाला हिस्सा है वह आप लोगो डिलिट कर देना है तो अभी देखते हैं कि मैच हुआ की नहीं तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि मैच हो गया है तो यहां पर भी आप लोगो लगना है सेम तरीके से और एक कट एकदम मिडिल में तो यह स्टार्टिंग पॉइंट यहां से मैंने खीचा है और यह है मिडिल तो यहां पर लगना है कट और जो बेकार हिस्सा ह वो आप लोगो delete कर देना है उसके बाद आप लोगो जाना है third clip में तो यह है middle position तो यहाप लगाना है cut और जो बेकार हिस्सा है वो आप लोगो delete कर देना है तो देखते हैं कि match हुआ कि नहीं तो यहाप लोग देख सकते हैं कि यहाप पर transition match हो गया है तो अभी time है last part को edit करने का यहाप लोगो देखना है कि कहां पर आपने मारा है तो मैंने मारा है यहाप लोगो cut लगाना है थोड़ा सा आगे मतलब इस position में आप लोगो cut लगाना है अ लुकित अब लोगो देखना है कि कहां पर आपने पाउडर मारा है और यहाप लुकित मैंने मारा है यहाप लगाना है और अगर आप लोग चाहते हैं थोर सा स्लो मो करना तो वह कैसे करते हैं स्लो मो करने के लिए आप जहां सा स्लो मो करना चाहते हैं ओहां पर लगना है आप लोग को एक कट तो मान लीजे कि मैं यहां पर एक स्लो मो करना चाहता हूं यहां से तो यहां पर मुझे लगना है एक क और आप पर जो new clip create हुआ, उस clip के उपर आप लोगो click करना है और आप लोगँ देख सकते हैं, आप एक option है speed का, तो speed के उपर आप लोगो click करना है और इसका a speed है, यह आप लोगो कम कर देना है तो यहाँ पर मैं 45x कर देता हूँ तो अभी चेक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर slow mo हो गया है अभी वीडियो को save करने के लिए उपर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक option है तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करना है उसके बाद click करना है save to gallery उसके बाद यहाँ पर आप लोग को quality select करना है तो यहाँ पर मैं select करता हूँ full HD उसके बाद just produce तो यार आज खली इतना ही I hope कि यह वीडियो आप लोग को पसंद आए होगा तो अगर यह वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो आप लोग क्या करना है यह जो वीडियो है इसको करना है एक like यह वीडियो आप लोग को कैसा लगा आप लोग करना है comment और guys अगर आप लोग में चैनल पर नए हैं तो यह चैनल को subscribe करने के साथ साथ side में जो bell icon है उसको press करके all कर लेना है ताकि हमारा latest वीडियो का notification आप लोग को मिलता रहे तो यार मिलते हैं next कोई और वीडियो में तब तके लिए जाए हिंद बंदे मातरम